हेलो एवरीवन, तो आज हम himachal pradesh GK का सेकंड लेक्चर लेके आए हैं और इसमें हम हिमाचल प्रदेश की झीलें जो टॉपिक है उसको हम डिस्कस करेंगे। एग्ज़ाम में काफ़ी सारे क्वेश्चन इस टॉपिक से मिल जाते हैं कई बार, तो आज की इस वीडियो में हम इसको याद करेंगे और कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी जानेंगे। और उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर भी कर दें। और हाँ, आप हर एक लेक्चर के खुद हैंडमेड रिटन नोट्स बना लीजिएगा। मैं बार-बार आपको बोलता हूं क्योंकि जब रिवीजन टाइम आएगा तब आपके लिए वो हेल्पफुल रहेंगे। और लेक्चर को लगाने के बाद आपको Mock Test ज़रूर लगाना है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा हमारी वेबसाइट का gradeup study dot com, तो वहाँ पे आपको हर एक लेक्चर के Mock Test ज़रूर लगाने हैं। तो चलिए चलते हैं हम अपने लेक्चर की तरफ। तो आज हम पढ़ेंगे हिमाचल प्रदेश की झीलें। तो हम हिमाचल प्रदेश की हर एक डिस्ट्रिक्ट की झीलें हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं चंबा में। चंबा में और मंडी में काफ़ी सारी झीलें आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। और इनको हम पढ़ेंगे इंटरलिंकिंग से। अब इंटरलिंकिंग से हमने इसको कैसे याद करना है ये मैं आपको सिखाता हूँ। तो चलिए, तो हम सबसे पहले चलते हैं चंबा में। तो चंबा की झीलें हैं घड़ासरू, खजियार। तो खजियार आपने नाम सुना होगा। तो खजियार एक टूरिस्ट प्लेस है, ठीक है। वहाँ पे एक झील भी है, तो उस झील को हम बोलते हैं खजियार। खजियार नाम का प्लेस भी चंबा में है और खजियार नाम की झील भी चंबा में ही है। इस तरह से आपको लिंक करके इसको पढ़ना है। उसके बाद लामा झील आ गई, महाकाली, उसके बाद आ गई मणिमहेश। तो मणिमहेश आपको पता ही है, मणिमहेश यात्रा कहाँ पे है? भरमौर, और भरमौर चंबा में पड़ता है। तो वहाँ पे एक झील है मणिमहेश में, जिसको मणिमहेश झील के नाम से जानते हैं। तो मणिमहेश मंदिर और मणिमहेश झील कहाँ पे पड़ती है? चंबा में पड़ती है। उसके बाद चमेरा, चमेरा एक बांध है, या हम बोल सकते हैं डैम। तो चमेरा डैम कहाँ पे है? चमेरा बांध कहाँ पे है? चंबा में है। और चमेरा झील कहाँ पे है? चंबा में है, ठीक है। इस तरह से आपको याद करना है। नेक्स्ट चंद्रगुप्त ताल, तो चंद्रगुप्त ताल झील कहाँ पे है? चंबा में है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं मंडी में। तो सबसे पहली झील कौन सी है? पराशर। इसका एक फैक्ट है कि एक टापू वाली झील, मतलब कि ये एक ऐसी झील है जिसके अंदर एक टापू सा बना होता है, ठीक है। टापू किस तरह से बना होता है? जैसे कि मान लीजिए कि ये एक झील है, ये झील है, तो इसके अंदर एक टापू बना हुआ है ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे इसमें एक टापू बना हुआ है। तो ये झील कहाँ पे है? मंडी में है। और दूसरी तरफ एक रिवालसर झील है, ये भी मंडी में है। तो यहाँ पे मल्टीपल टापू बने हुए हैं, मतलब तैरते हुए टापुओं की झील। इसमें काफ़ी सारे टापू हैं, जैसे कि यहाँ पे एक था, पराशर में एक था ना, तो रिवालसर में काफ़ी सारे टापू हैं, ठीक है, ऐसे करके काफ़ी सारे टापू है। कहाँ पे है ये? रिवालसर झील में। और रिवालसर झील कहाँ है? मंडी में, ठीक है। उसके बाद सुखसार, कुंत भ्योम, कुमारबाह, कालासर, कामरूनाग, तो ये आपको याद कर लेनी है। उसके बाद हम चलते हैं कुल्लू में। तो कुल्लू में सबसे पहली झील कौन सी है? भृगु। तो मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि भृगु नामक स्थान से ब्यास नदी है वो निकलती है, और ब्यास नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? कुल्लू। तो उस तरह से आप इसको लिंक कर सकते हैं, भृगु नामक झील कहाँ पे है? कुल्लू में है। उसके बाद दशहर, जैसे कि आपको पता है कि कुल्लू का दशहरा सबसे फेमस है हिमाचल में, तो उसी के नाम से एक झील है दशहर झील। तो दशहर झील कहाँ पे पड़ती है? कुल्लू में पड़ती है। उसके बाद सरयूलसर, सरवालसर, मंतलाई, तो ये झीलें आपको याद कर लेनी है। उसके बाद हम चलते हैं कांगड़ा में। तो कांगड़ा में तीन झीलें हैं, डल, करेरी और पोंग। तो सबसे पहले हम चलते हैं पोंग में। तो पोंग एक बांध भी है, पोंग डैम भी है, और वो कहाँ पे पड़ता है? कांगड़ा में पड़ता है। आपको क्वेश्चन इस तरह भी आ सकता है कि भाई पोंग झील कहाँ पे है, वो भी कांगड़ा में है। पोंग डैम कहाँ पे है, वो भी कांगड़ा में है। और ये जो झीलें हैं, डल झील और करेरी झील, ये दोनों झीलें धर्मशाला में पड़ती है। और धर्मशाला आपको पता है कि कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। नेक्स्ट चलते हैं किन्नौर में। तो किन्नौर की दो झीलें हैं, नाको और सोलांग। इसमें जो नाको झील है ये आइस स्केटिंग के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, या फिर हम बोल सकते हैं काफ़ी मशहूर है। तो इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि भाई आइस स्केटिंग के लिए हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील मशहूर है, तो वो कौन है? नाको झील। कहाँ पे पड़ती है? किन्नौर में पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं सिरमौर में। तो सिरमौर की दो झीलें हैं, रेणुका और सुकेती। जो रेणुका झील है इसका एक फैक्ट है कि ये हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है। और दूसरी तरफ बिलासपुर में अगर हम चलें तो वहाँ पे एकमात्र झील है गोविंद सागर। तो ये जो झील है ये हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी मैन मेड झील है। तो प्राकृतिक झील क्या होती है? जो कि कुदरत की देन होती है, खुद ब खुद बनती है। और जो मैन मेड झील होती है ये खुद बनानी पड़ती है। तो ये डिफरेंस है इन दोनों का। उसके बाद हम चलते हैं लाहौल स्पीति में। तो लाहौल स्पीति में चंद्रताल, सूरजताल, जिसमें ताल लगा हुआ है, तो ये जो झीलें होती हैं ये कहाँ पे होंगी? लाहौल स्पीति में। और दूसरी तरफ अगर नाहन लगा होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे क्या है, चंद्रताल, और दूसरी तरफ क्या है, चंद्रनाहन। कई बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जहाँ पे ताल लगा होगा तो वो लाहौल स्पीति में, और जहाँ पे चंद्रनाहन लगा होगा, नाहन, तो वो कहाँ पे है, शिमला में, ठीक है। तो चंद्रताल, सूरजताल, लोहित सरोवर और उनांसो लेक।
शिमला में चंद्रनाहन, तानोजुबल और खड़शाली, ये तीन झीलें शिमला में हैं। और बिलासपुर में गोविंद सागर, और ये हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी मैन मेड झील है। तो ये छोटा सा टॉपिक था, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी और इस टॉपिक को आपने अच्छी तरह से याद करना है। एग्ज़ाम में से क्वेश्चन आए हैं तो सबसे पहले आप इसके नोट्स बनाइए और उसके बाद आपको इसके Mock Test ज़रूर लगाने हैं, क्योंकि मैंने आपके लिए ही बनाए हैं। अगर आप Mock Test नहीं लगाएंगे तो मेरा Mock Test बनाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आपने ज़रूर Mock Test लगाने हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, जय हिंद।